Hello everyone, welcome to our channel Summi commerce classes. How are you guys? हम पढ़ रहे थे uh, जो हमारी Accountancy है 12th class की, उसमें से टॉपिक जो हमारा था partnership, फंडामेंटल ऑफ partnership. इसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिकॉन्स्टिट्यूशन है partnership फर्म का, यानी कि साझेदारी संगठन जो फर्म होती है उसका पुनर्गठन, जिसमें पुनर्गठन किन किन कंडीशंस में होता है, कुछ एक कंडीशंस हमने स्टडी कर ली थी। आज का जो हमारा इस वीडियो का टॉपिक है वो है एडमिशन ऑफ ए partner. जब साझेदार जो है फर्म के अंदर एंटर करता है तो भी साझेदारी जो फर्म होती है उसका पुनर्गठन हो जाता है। एडमिशन ऑफ ए partner यानी कि नए साझेदार का ऑलरेडी जो साझेदारी फर्म चल रही है उसके अंदर एंट्रेंस जो होती है नए साझेदार की, एडमिशन ऑफ ए partner, नए साझेदार के प्रवेश के समय साझेदारी संलेख का बनाना इसके अंदर होता है। भारतीय साझेदारी अधिनियम की धारा इकतीस एक के अनुसार नया साझेदार तभी बनाया जा सकता है जब बाकी सभी साझेदार उसको बनाने के लिए सहमत होते हैं। उसके बाद आता है देखिए प्रॉफिट शेयरिंग रेशो इनका क्या होगा, कैसे हाँ नया साझेदार एंटर करता है, क्या कंडीशंस होती हैं। तो साझेदार के प्रवेश के समय साझेदारी फर्म का पुनर्गठन हो जाता है। पुनर्गठन होने का मतलब होता है कि पुराना जो अनुबंध है वो तो समाप्त हो जाता है और एक नया अनुबंध, एक नया जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उन साझेदारों में शुरू हो जाता है। जैसे कि इन्होंने ऊपर आपको स्लाइड में शो हो रहा है कि यहाँ पे दो partner हैं, एक अमित है एक राहुल है, ठीक है, जो इसमें शो हो रहे हैं। अमित और राहुल जो है वो पुराने साझेदार हैं। अब वो जो प्रॉफिट्स को शेयर करते थे वो फाइव इस टू थ्री में एंटर करते थे। तो यहाँ पे आपको प्लस का साइन दिखाई दे रहा है और इसके साथ ये शो हो रहा है कि यहाँ पे एक और partner आया है। तो ये नया partner है वन बाय फोर्थ शेयर के लिए जिसका नाम है सुरेश। तो इसके एडमिशन के टाइम पे जैसे ही on the admission of a new partner आता है, फर्म स्टैंड्स रिकॉन्स्टिट्यूटेड, यानी कि क्या इन्होंने बताया है कि इस एग्जाम्पल में अमित और राहुल पहले से साझेदार थे जो फाइव इस टू थ्री में रेशो के अंदर अपने आ, जो लाभ है उसको डिवाइड करते थे। अब फिर उन्होंने सुरेश को मिला लिया, तो सुरेश नया साझेदार है फर्म के अंदर, इसका एडमिशन होता है वन बाय फोर्थ शेयर के साथ। तो इस तरह से इससे साझेदारी फर्म का पुनर्गठन हो जाता है। अब नए साझे साझेदारी के अंदर नए साझेदार के प्रवेश के उद्देश्य क्या होते हैं, क्यों इसकी आवश्यकता होती है। सबसे पहला इसके अंदर है कि इससे क्या होता है कि व्यवसाय के विस्तार के लिए जब हमें बिजनेस को एक्सटेंड करना होता है और उसके लिए हमारे पास कैपिटल नहीं होती है, तो व्यवसाय के विस्तार के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता के उद्देश्य से नए साझेदार को हम एंटर करते हैं। या फिर फर्म के अंदर किसी योग्य अनुभवी व्यक्ति की आवश्यकता हो फर्म की ख्याति में वृद्धि के लिए, ताकि फर्म की रेपुटेशन बढ़े। क्यों क्या होता है इसके अंदर अपने फील्ड के अंदर जो मास्टर माइंड होते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, हम उनकी सलाह लेते हैं।
तो उसको एक्सपर्ट को एंटर करवाना होता है या उसका जो प्रवेश होता है तो उसका भी फर्म को फ़ायदा होगा। इसीलिए इससे क्या होता है कि व्यापार की ख्याति जो होती है वो बढ़ती है। योग्य कर्मचारियों को प्रोत्साहित करने के लिए भी हम क्या करते हैं, नए साझेदार के प्रवेश की आवश्यकता हमें अनुभव होती है। नए साझेदार के प्रवेश अब जो एंटर करेगा partner, तो हमें क्या क्या एडजस्टमेंट करनी होगी, जैसे नया लाभ विभाजन अनुपात ज्ञात करना। सबसे पहला तो जो हमारा काम होगा वो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो निकालना होगा। हमें गुडविल के लिए भी अकाउंटिंग प्रोसीजर अपनानी पड़ेगी, ख्याति का लेखांकन, संयुक्त जीवा बीमा, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी के लिए लेखांकन करना पड़ेगा, संपत्तियों दायित्व जो हमारे हैं फर्म के उसका भी पुनर्मूल्यांकन करना पड़ेगा। इसके लिए नेक्स्ट स्लाइड जो आगे होगी उसमें हम पढ़ेंगे रिवैल्यूएशन अकाउंट जो संपत्ति और दायित्वों के पुनर्मूल्यांकन के लिए होते हैं, और संचयों एवं संचित लाभों का लेखांकन। तो ये नई साझेदार के प्रवेश पर हमें कुछ समायोजन करने पड़ते हैं। उसके बाद हम कैसे कैलकुलेट करेंगे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो। नया साझेदार जो होता है वो लाभ का हिस्सा पुराने साझेदारों से प्राप्त करता है। अब जिससे पुराने साझेदारों के लाभ के हिस्से जो होते हैं वो तो कम हो जाते हैं और अतः नए लाभ विभाजन अनुपात जो होते हैं वो ज्ञात करने पड़ते हैं। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो को जब हम कैलकुलेट करते हैं तो इसमें कौन सी कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे इसको हम केसेस वाइज स्टडी करेंगे। केस नंबर वन, जब क्वेश्चन में केवल नए साझेदार का ही अनुपात दिया होता है, हमें सिर्फ ये पता है कि नए साझेदार का ये अनुपात है और ये स्पष्ट नहीं होता कि नए साझेदार ने अपना हिस्सा पुराने साझेदारों से किस अनुपात में लिया है, तो हम ये मान लेते हैं कि पुराने अनुपात में ही जो साझेदार हैं वो लाभानी का विभाजन करते रहेंगे। अब जो नया साझेदार है उसको पुराने साझेदार क्यों देंगे? देखो सिंपल सी बात है कि एक फर्म के अंदर ए और बी दो partner थे, ठीक है, जिनका ratio one is to two था। जब नया partner फर्म में एंटर करेगा तो उसको भी कुछ ना कुछ मिलेगा, तो बाकी के जो partner है वो सेक्रीफाइस करके उसको देंगे ना, तो वो गेन करेगा और वो सेक्रीफाइस करेंगे। तो इसमें हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। ए बी सी यहाँ पे partner है जिनका profit sharing ratio three is to two is to one है। अब डी को एडमिट कर लेते हैं वो वन बाई सिक्स शेयर के लिए, तो हमें न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालना है। टोटल प्रॉफिट हम इसके अंदर मान लेते हैं कि वन है, ठीक है, डी का शेयर वन बाई सिक्स है, तो रिमेनिंग partner का शेयर कितना होगा, one minus one by six, उनका शेयर होगा फाइव बाई सिक्स। अब हम क्या करेंगे, इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालने के लिए जो ओल्ड ओल्ड रेशियो था ए का थ्री बाई सिक्स, उसको मल्टीप्लाई करेंगे न्यू जो इनका रिमेनिंग रेशियो है फाइव बाई सिक्स से, तो ए का न्यू शेयर हो जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व, इसी तरह से बी का हो जाएगा फाइव बाई एटीन और सी का हो जाएगा फाइव बाई थर्टी सिक्स, और डी का share already one by six है, तो इस तरह से कैलकुलेट होगा new profit sharing ratio fifteen is to ten is to five is to six. याद रखना कि इसमें क्या होता है कि नए साझेदार का अनुपात दिया होता है और ये नहीं स्पष्ट होता कि नए साझेदार ने अपना हिस्सा पुराने साझेदारों से किस अनुपात में लिया है। तो ये case number one. Case number two क्या होता है कि कभी-कभी नया साझेदार अपने हिस्से को पुराने साझेदारों से बराबर प्राप्त करता है। बराबर प्राप्त करने का मतलब क्या होता है कि पुराने साझेदारों से वो वन इस टू वन में लेता है। तो ऐसे में पुराने साझेदारों के पुराने हिस्सों में से इस त्याग के हिस्से को घटाकर सभी साझेदारों के अनुपात जो हैं वो ज्ञात किए जाते हैं। अब इसमें हम एग्जांपल लेते हैं, ए और बी partner हैं, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है, फाइव इस टू थ्री। वो एडमिट करते हैं सी को, सी का शेयर वन बाय फाइव, जो एक्वायर करता है one by tenth from each A and B. A से भी वन बाई टेंथ लेगा और बी से भी वन बाई टेंथ। अब ए का शेयर कैसे होगा, जो ऑलरेडी पुराना शेयर था फाइव बाई एट, उसमें से वन बाई टेन माइनस कर दो। बी का शेयर क्या होगा, थ्री बाई एट था, उसमें से वन बाई टेन लेस कर दो। एंड सी का share one by tenth A से लिया और वन बाई टेंथ बी से लिया, दोनों का ऐड कर दो। तो यहाँ से सी का शेयर कितना हो जाएगा, two by ten. New profit sharing ratio क्या होगा, twenty one is to eight, eleven is to eight. ये कैसे हुआ, हम इसका एलसीएम ले लेते हैं, इक्कीस बटा चालीस, ग्यारह बटे दस, दो बटे दस, इनका आ जाएगा इक्कीस अनुपात ग्यारह अनुपात आठ। क्लियर। उसके बाद आता है केस नंबर थ्री। कभी-कभी ऐसा होता है कि नया साझेदार एक विशेष अनुपात में, पहले तो यही नहीं था कि फर्स्ट केस में तो ये था कि उसको, उनको पता ही नहीं है कि वो उनसे किस अनुपात में लेगा, दूसरे में ये था कि वो उनसे इक्वली लेगा, तीसरे में क्या होता है कि नया साझेदार एक विशेष अनुपात में अपने जो पुराने साझेदार हैं उनसे अपने लाभ का हिस्सा प्राप्त करता है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, वही पुराने अनुपात में से उसके जितना वो लेता है उसको घटा के लाभ हानि विभाजन का अनुपात ज्ञात होगा। ए और बी partner हैं, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है, seven is to three. C आता है थ्री बाई सेवन्थ शेयर के लिए और जो लेता है टू बाई सेवन्थ ए से और वन बाई सेवन्थ बी से। अब इसमें हमें अलग अलग से दे रखा है कि वो ए से कितना लेगा, टू बाई सेवन्थ लेगा और बी से कितना लेगा, वन बाई सेवन। तो ए का शेयर कितना होगा, जो सेवन बाई टेन है, क्योंकि सात अनुपात तीन का मतलब है सात बटे दस ए का और तीन बटा दस किसका, बी का। तो ए का शेयर सात बटे दस में से दो बटा सात जो इसने लिया है वो माइनस कर देंगे। बी का शेयर तीन बटे दस में से एक बटा दस जो है वो माइनस कर देंगे और सी का टू जो ए ने सेक्रीफाइस किया प्लस जो बी ने सेक्रीफाइस किया दो बटे सात प्लस एक बटे सात ऐड कर देंगे तो सी का शेयर हो जाएगा। तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना होगा, इनका एलसीएम लेके उनतीस बटे सत्तर, ग्यारह बटे सत्तर और तीन बटे सात। तो यहाँ से जो इनका रेशो होगा वो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो होगा उनतीस is to eleven is to thirty. Clear? उसके बाद आता है केस नंबर फोर। कभी-कभी ऐसा होता है कि पुराने साझेदार अपने हिस्सों का एक निश्चित भाग नए साझेदार को दे देते हैं और पुराने साझेदारों के हिस्से उनके द्वारा त्याग किए गए हिस्से को घटाकर निकाले जाते हैं। तो इसमें जैसे हम एग्जांपल ले लेते हैं, ए और बी पार्टनर्स हैं, शेयर करें हैं प्रॉफिट्स, रेशो उनका कितना है थ्री टू टू। एडमिट कर लेते हैं सी को, जो फॉर विच जिसके लिए कि ए जो है वो सरेंडर करता है जितना उसका शेयर है ना उसका one by fifth, B surrender करता है जितना उसका शेयर है, ए का शेयर थ्री बाई फाइव है तो वन बाई फाइव वो सरेंडर कर देगा, बी का शेयर टू बाई फाइव है तो वो करेगा two by fifth in favour of C. तो ए का old ratio three by five है, ए सरेंडर कितना करेगा one by five multiply three by five, तीन बटा पच्चीस। बी का ओल्ड शेयर कितना है two by five, B surrender करता है टू बाई फाइव का टू बाई फाइव यानी कि चार बटे पच्चीस। ए का न्यू शेयर कितना होगा थ्री बाई फाइव में से हम लेस कर देंगे जो उसने सरेंडर किया थ्री बाई ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा बारह बटे पच्चीस। बी का न्यू शेयर क्या होगा, बी का जो शेयर था ऑलरेडी टू बाई फाइव, उसमें से जो बी ने सरेंडर किया इन फेवर ऑफ सी यानी कि सी के लिए चार बटा पच्चीस वो माइनस कर देंगे, और सी का जो इन्होंने सरेंडर किया तीन बाई पच्चीस ए ने और चार बटे पच्चीस बी ने, दोनों को ऐड कर देंगे। तो इस तरह से इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो जो है वो कितना होगा twelve is to six is to seven. So thanks for watching and keep watching Summi commerce classes guys.